हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं गौरव और इस वीडियो में जिस प्रीमियर लीग मैच का हम प्रीव्यू करने वाले हैं वो खेले जाएगा Crystal Palace vs Brighton के बीच। तो ब्राइटन का ये सीजन की शुरुआत तो बहुत अच्छी रही थी, पर लास्ट कुछ मैचेस थोड़े अच्छे नहीं गए, जिस वजह से अब ये डिसेंट है। अगर मैं आपको टेबल में दिखाऊं अभी ये नाइन्थ में है, बट ये इससे बेटर कर सकते थे। फिलहाल सत्रह मैचेस में इनके छब्बीस पॉइंट हैं, थर्टी थ्री इन्होंने बहुत अच्छे गोल मारे, बट इनकी प्रॉब्लम आती है डिफेंस में, काफ़ी गोल भी ये कंसीड करते हैं, इस वजह से इन्होंने थर्टी गोल कंसीड कर दिए। वहीं क्रिस्टल पैलेस भी एक अच्छी टीम है, बट ये वाला सीजन उनका बहुत ज़्यादा खराब जा रहा है, रिसेंट फॉर्म भी ज़्यादा अच्छी नहीं है। एक टाइम में टेंथ इलेवन में थे, फिफ्टीन में शिफ्ट हो गए हैं। सत्रह मैचेस में सिर्फ सत्रह इनके पॉइंट हैं, सिर्फ सत्रह गोल मारे और पच्चीस गोल कंसीड किए हैं। एक तरफ ब्राइटन शुरुआत अच्छी हुई थी, उसके बाद थोड़ी डगमगा गई। वहीं पैलेस का तो पूरा सीजन ही अभी तक बहुत ज़्यादा एवरेज या बिलो एवरेज सा गया है। तो दो ऐसी टीम जो रिसेंटली मैं कहूँगा थोड़ा सा स्ट्रगल कर रही है, वो एक दूसरे को फेस करने वाली है। और ये जो फिक्सचर है ना, ये डार्बी फिक्सचर भी है, तो ये आपको मैं बता दूं दोनों ही जो टीम्स के प्लेयर्स होंगे उनकी मोटिवेशन लेवल भी इसमें काफ़ी हाई रहने वाली है। एक बार मैं आपको दोनों का प्रीवियस रिजल्ट दिखा देता हूं। तो क्रिस्टल पैलेस ने अपने लास्ट मैच में एक बहुत अच्छा रिजल्ट प्रोड्यूस किया। उन्होंने मैनचेस्टर सिटी के अगेंस्ट उनके घर में जाके एक टू टू का ड्रॉ कर दिया। इस मैच में मटेटा का एक गोल आया था, ओलिसे का गोल था और श्लब का असिस्ट था। वहीं ब्राइटन जो है अपना लास्ट मैच टू नील से आर्सेनल से हारी है। फिलहाल इस वाले मैच की बात की जाए, अभी आप देखेंगे रिसेंटली दोनों ही टीम थोड़ी सी इनकंसिस्टेंट है, थोड़ा स्ट्रगल कर रही है, तो इसे देखते हुए मैं यहाँ पे विनर प्रिडिक्ट नहीं कर पा रहा हूँ। तो अभी के लिए मैं एक स्कोर ड्रॉ के साथ जा रहा हूँ, मैं एक बैलेंस टीम ही बनाने वाला हूँ, क्योंकि ये मैच किसी भी साइड जा सकता है, ड्रॉ होने के अच्छे चांसेस है। ब्राइटन भी पैलेस को हरा सकते हैं और पैलेस भी ब्राइटन को हराने में केपेबल है। तो अभी के लिए मैं स्कोर ड्रॉ के साथ जा रहा हूँ, तो मैं स्मॉल लीग में एक बैलेंस टीम ही बनाने वाला हूँ। अब गाइस सबसे मेन चीज, इस मैच की लाइनअप आने के बाद जो भी फाइनल टीम या अपडेट होगी वो आपको हमारे Telegram Channel में मिलेगी। तो जो मेरे Telegram Channel का लिंक है आपको या तो मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या आपको मिल जाएगा टॉप पिन comment में, ज्वाइन कर लीजिए। अब हम आ जाते हैं डायरेक्ट प्रोबेबल लाइनअप पे और पहले स्टार्ट करते हैं ब्राइटन से। तो यहाँ पे इस मैच में कोई क्लियर कट फेवरेट नहीं है, मैं एक बैलेंस टीम ले जा रहा हूँ। अगर मैं छह प्लेयर ब्राइटन के लूंगा, मैं पांच पैलेस के लूंगा, या वाइस वर्सा अगर मैं पांच प्लेयर ब्राइटन के लूंगा, मैं छह पैलेस के लूंगा, जिससे एक बैलेंस बन जाए। तो ब्राइटन की इलेवन पर नजर डालते हैं। पहले वब्रुगन होंगे इनके गोलकीपर, चार इनके डिफेंडर होंगे हिंसलवुड, वेनेका, डंक और इगोर। फिलहाल इस मैच में मुझे नहीं लग रहा किसी की भी क्लीन शीट आएगी, बट एक चीज है जो मेरे अकॉर्डिंग ज्यादा पोजीशन डोमिनेट करेगी वो टीम होगी ब्राइटन, बिकॉज ये बहुत ज्यादा हैवी पोजीशन डोमिनेट करते हैं। तो मैं अभी के लिए टोटल तीन ही डिफेंडर ले आ रहा हूँ, बिकॉज मुझे नहीं लग रहा क्लीन शीट आएगी, लेकिन उसमें मैं तीन में से दो डिफेंडर ब्राइटन के पिक करके गया हूँ। बट अगर आपको लगता है ब्राइटन की क्लीन शीट का ज्यादा चांस है, आप तीनों ब्राइटन के डिफेंडर ले आ सकते हैं। किसी को मे भी लगता है पैलेस अपने घर में क्लीन शीट रख सकती है तो वो तीनों पैलेस के डिफेंडर ले आ सकते हैं, लेकिन मैं डिफेंस सेक्शन में एक बैलेंस बना रहा हूं। तो यहाँ अभी जो मैं दो डिफेंडर डिफेंडर ले रहा हूँ इस बैकलाइन में, वो दो मेरी चॉइस है, डंक एंड हिंसलवुड। डंक तो मेरे अकॉर्डिंग मस्ट पिक है, इनके कैप्टन है, लीडर है डिफेंस के।
हेडर में गोल लगा सकते हैं, पासेस करते हैं, डिफेंसिव सॉलिड है, ये तो मस्ट पिक है। बाकी हिंसलवुड जो है रिसेंटली इनको काफी मौके मिल रहे हैं, यंगस्टर है और ये अटैकिंग वाइज भी और डिफेंसिव वाइज भी राइट बैक पोजीशन या कभी ये लेफ्ट बैक भी खेलते हैं, अच्छा कर रहे हैं। इस वजह से अभी मैं डंक और हिंसलवुड को लेके गया हूँ। आपको दो से ज्यादा लेने हैं तो आप वेनहेका भी ले सकते हो, बट अभी मैं सिर्फ दो ले रहा हूँ। मैं फिलहाल वेनहेका और इगोर जूलियो को इग्नोर कर रहा हूँ। बलेबा और गिलमर दोनों डिफेंसिव मिडफील्ड में खेलेंगे, अभी मैं दोनों को इग्नोर कर रहा हूं, मेरे को दोनों से ही बेटर ऑप्शन मिल रहे थे। मैं मिडफील्ड में ग्रॉस को सबसे पहले पिक करूंगा, ये इनका वन ऑफ द बेस्ट या द बेस्ट प्लेयर है ब्राइटन का। ये बंदा हर चीज करता है, goal, assist, chance create, defensive work और बिना गोल असिस्ट के 30-35 पॉइंट गारंटीड आते हैं। तो मैं ग्रॉस को जो है गारंटीड पिक करूंगा। अगर आप ब्राइटन को बैक करते हैं तो मे भी ये कैप्टन वाइस कैप्टनसी का भी टॉप ऑप्शन होने वाला है। इसके अलावा मैं अडिंगरा भी ले जा रहा हूँ, रिसेंट फॉर्म बहुत बहुत अच्छी है, गोल असिस्ट करने में केपेबल है और डिफेंसिव वर्क भी करता है, तो मैं अडिंगरा को ले गया हूँ। अभी मैंने मिटोमा और पेड्रो को भी लिया, ऑल्दो कायरो मिटोमा इस सीजन बहुत अच्छी फॉर्म में नहीं है, लास्ट कुछ मैचेस से उतना कॉन्ट्रीब्यूट भी नहीं किया, बट पैलेस भी डिफेंसिव वाइज उतनी सॉलिड नहीं है, तो मैं अभी के लिए मिटोमा पे एक बार फिर से ट्रस्ट करके पिक कर रहा हूँ। लेकिन अगर आपको इन पर ट्रस्ट नहीं है, मे भी आप इनके वाले प्लेस में चाहे तो डिफेंस में वेनेका ले सकते हैं या एक प्लेयर एक्स्ट्रा ले सकते हैं पहले से, बट अभी मैं मिटोमा पे ट्रस्ट कर रहा हूँ और मैं जाओ पेड्रो को पिक करूंगा जिनकी रिसेंट फॉर्म बहुत इंप्रेसिव है और पेनल्टी भी लेगा, तो जाओ पेड्रो भी मस्ट पिक है और ये कैप्टन वाइस कैप्टनसी का भी टॉप ऑप्शन होने वाला है। तो ये ब्राइटन की इलेवन थी। अभी मैं यहाँ से छह प्लेयर ले गया हूँ जिसमें मैं दो डिफेंडर ले गया, डंक और हिंसलवुड। इसके अलावा मैं ग्रॉस, अडिंगरा, मिटोमा और पेड्रो को पिक करके गया हूँ। बाकी अगर पेड्रो स्टार्ट करेंगे वो पेनल्टी भी लेंगे। और ये अभी तक के ब्राइटन के सीजन के स्टेट आप देखिए, छह गोल इवन फर्ग्यूसन के हैं, पांच पेड्रो, चार अडिंगरा, तीन तीन मिटोमा ग्रॉस के हैं। बाकी आप असिस्ट वाला कॉलम देख सकते हैं। अपोनेंट की बात करने से पहले एक बार फिर से रिमाइंड दिलाऊंगा, इस मैच की फाइनल टीम में अपडेट के लिए आपको मेरे Telegram Channel से ज्वाइन करना है। तो जो मेरे Telegram Channel का लिंक है आपको या तो मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या आपको मिल जाएगा टॉप पिन comment में, ज्वाइन कर लीजिए। अब हम बात करते हैं Crystal Palace की। तो डीन हेंडरसन होने वाले हैं इनके गोलकीपर। मेरे अकॉर्डिंग ब्राइटन ज़्यादा अटैक करेगी क्योंकि वो बहुत हैवी पोजीशन डोमिनेट करते हैं, तो मेरे अकॉर्डिंग अटैक भी वही ज़्यादा करेंगे, तो मैं गोलकीपर डीन हेंडरसन को ही लेके गया हूँ। चार इनके डिफेंडर हैं, क्लाइन, हुआकिम एंडरसन, गेही और तारिक मिचेल। अभी मैंने आपको मैंने एक चीज़ बताई थी स्टार्टिंग में, मैं टोटल तीन डिफेंडर ले जा रहा हूँ, दो मैं ले गया ब्राइटन से, एक मैं यहाँ से ले आ रहा हूँ जिससे एक बैलेंस भी बन जाएगा। और अगर इनकी क्लीन शीट आ गई वो defender plus twenty clean sheet के भी पॉइंट दे देगा। तो वो जो मेरी नंबर वन चॉइस है वो है हुआकिम एंडरसन, जो हेडर में बहुत बहुत इंप्रेसिव है, दो या तीन हेडेड गोल ऑलरेडी सीजन मार चुका है और डिफेंसिव भी अच्छा है, तो मैं अभी के लिए हुआकिम एंडरसन को लेके आऊँ। एक से ज्यादा किसी को लेना है वो मिचेल भी ले सकता है, देन गेही भी ले सकता है, बट अभी मैं सिर्फ हुआकिम एंडरसन ले गया और बाकी मैंने तीनों ही डिफेंडर को इग्नोर किया है।
क्रिस रिचर्ड्स और रीडेवाल्ड खेलेंगे डिफेंसिव मिडफील्ड में। अगर आपको इन दोनों में किसी का एक को लेना है, क्रिस रिचर्ड्स के साथ जा सकते हैं। रिसेंटली इन्होंने अच्छे खासे डिफेंसिव पॉइंट दिए, बट अभी मैं दोनों को इग्नोर कर रहा हूँ, मैं और ज़्यादा अटैकिंग प्लेयर पे फोकस कर रहा हूँ। इन दोनों को पिक करने के लिए स्पॉट नहीं था, तो मैं क्रिस रिचर्ड्स हो गया और रीडेवाल्ड हो गया, दोनों को इग्नोर कर रहा हूँ। मैं ओलिसे और एबरेजी एजी को शोरली पिक करूंगा। ओलिसे और एजी दोनों मेरे अकॉर्डिंग इनके one of the best player है। एजी एक बड़ी इंजरी के बाद कमबैक कर रहे हैं और एजी ऐसे प्लेयर है जो कभी भी मिडफील्ड से गोल असिस्ट कर सकते हैं, तो मैं एजी को पिक कर रहा हूँ। ओलिसे भी कभी भी गोल असिस्ट कर सकते हैं और लास्ट मैच में तो ओलिसे ने पेनल्टी भी ली थी, तो मैं ओलिसे को भी लेके गया हूँ। शलभ ने ओके ओके किया, अभी मैं इग्नोर करूँ, इनसे बेटर ऑप्शन मिले थे। और मैं फिलहाल मट्टे को लेके गया हूँ जो इनका मेन नंबर नाइन है। लास्ट दो बैक टू बैक मैचेस में गोल मारा है। दूसरा ब्राइटन का डिफेंस बिल्कुल अच्छा नहीं है, तो हो सकता है मटेटा फिर से अच्छा करे, तो अभी के लिए मैं मटेटा को भी लेके गया हूँ। बट अगर आपको लगता है मटेटा का गोल असिस्ट यहाँ पे नहीं आएगा तो आप मटेटा वाले प्लेस में आता हूँ, मिडफील्ड में स्पेस है, क्रिस रिचर्ड्स ले सकते हैं, नहीं तो आप एक डिफेंडर पहले से और ऐड कर सकते हैं, वो हो सकता है तारिक मिचल। बट अभी के लिए मैं मटेटा को भी लेके गया हूँ। ये क्रिस्टल पैलेस की इलेवन थी। मैं यहाँ से पांच प्लेयर ले गया, मैं गोलकीपर डीन हेंडरसन ले गया, इसके अलावा मैं डिफेंडर हुआकिम एंडरसन ले गया और मैं ओलिसे, एजे और मटेटा को पिक करके गया हूँ। अब पेनल्टी का देखिए, इनकी अभी तक तीन पेनल्टी हुई है और तीनों अलग अलग प्लेयर ने लिए। एक मैच में एजी ने ली, उसके बाद जो लास्ट टू लास्ट मैच था उसमें मटेटा ने ली और लास्ट मैच में जब मटेटा फील्ड में थे तब पेनल्टी ली ओलिसे ने। तो मेरे अकॉर्डिंग एजी, ओलिसे, मटेटा में कोई भी पेनल्टी ले सकता है, बट मुझे ज़्यादा चांसेस अगर एजी खेले उनके लग रहे हैं, बट इन तीनों में इनकी कोई भी पेनल्टी ले सकता है। तो ये क्रिस्टल पैलेस की इलेवन थी। बाकी अभी तक के पैलेस के सीएम के स्टेट आप देखिए, छह गोल एडवर्ड के, लेकिन वो इंजर्ड है, बाकियों के दो दो गोल है और आप असिस्ट वाला कॉलम भी देख सकते हैं। अब आ जाते हैं मेरी इस मैच की prediction में। तो मैं एक वन वन ड्रॉ के साथ जा रहा हूँ बिकॉज मैं दोनों टीम को यहाँ पे सेपरेट नहीं कर पाया। मेरे अकॉर्डिंग किसी भी साइड ये मैच जा सकता है, तो मैं एक बैलेंस वन वन ड्रॉ के साथ जा रहा हूँ। तो फिलहाल ये मेरी डेमो रफ टीम है। गोलकीपर मैंने डीन हेंडरसन लिए और उनके एक डिफेंडर मैंने पहले से हुआकिम एंडरसन लिए और वहां मैंने ब्राइटन से दो डिफेंडर लिए, हिंसलवुड और डंक। मिडफील्ड में मैंने एजे और ओलिसे लिए पहले से, ब्राइटन से मैंने ग्रॉस और अडिंगरा लिए, फॉरवर्ड में मैंने जाओ पेड्रो, मिटोमा और वहां से मैंने पिक किया है मटेटा को। अब आप एक चेंज कर सकते हैं अगर आपको लगता है मे बी मिटोमा एक बार फिर से फ्लॉप होंगे इनके वाले प्लेस में, मे बी आप एक या तो थर्ड डिफेंडर डाल सकते हैं ब्राइटन का जो हो सकता है वेनहे का, या आप एक पैलेस का सेकंड डिफेंडर इनके वाले प्लेस में डाल सकते हैं जो हो सकता है मिचेल। ये सेम चीज आप मटेटा के प्लेस में कर सकते हैं। अगर आपको लग रहा है मटेटा फ्लॉप होंगे तो आप उनके भी प्लेस में या तो मिचेल ले सकते हैं डिफेंस में, या आप ब्राइटन का थर्ड डिफेंडर वेनहेका के साथ जा सकते हैं। अब सीवीसी किसे करें, मेन चीज ये है क्योंकि मुझे दो तीन अच्छे ऑप्शन ब्राइटन से भी दिख रहे हैं, दो तीन अच्छे ऑप्शन पैलेस से भी दिख रहे हैं। अगर ब्राइटन से देखें पेड्रो ग्रॉस सबसे सेफ ऑप्शन है, बाकी आउटसाइड चांस अडिंगरा का भी है। अगर आप पैलेस से देखेंगे तो एजी बेस्ट ऑप्शन है, लेकिन मटेटा और ओलिसे भी डिसेंट ऑप्शन है। अभी के लिए मैं इन फॉर्म प्लेयर जाओ पेड्रो को मोस्ट प्रॉब्ली अपना कैप्टन करूंगा और मैं अभी के लिए एजी को अपना वीसी कर रहा हूं, बट आप चाहे तो ओलिसे को भी वीसी कर सकते हैं, मटेटा को भी कर सकते हैं, किसी को अगर ब्राइटन अच्छा करेगी वो ग्रॉस को भी अपना वीसी कर सकता है। तो फिलहाल ये मेरी डेमो रफ टीम थी। अपडेटेड फाइनल टीम के लिए आपको मेरे Telegram Channel से ज्वाइन करना है। तो जो मेरे Telegram Channel का लिंक है आपको या तो मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या आपको मिल जाएगा टॉप पिन comment में, ज्वाइन कर लीजिए।